Poco F1 के लिए MIUI 13 Xiaomi EU का 22.3.2 का एक बिल्ड है, वो Android 11 Port रोम है ये, और जो कि पोर्ट किया गया है Mi CC9 Pro से। तो इसके अंदर मैं आपको कंप्लीट Review देने वाला हूँ, क्या कुछ हमें जो है यहाँ पे मिल जाता है। हालांकि मेरा Android 11 का Xiaomi EU का पहला वीडियो है Poco F1 के ऊपर, तो यहाँ पे आपको ऑलमोस्ट सारी चीज़ों के बारे में आपको बता दूंगा। बाकी इंस्टॉलेशन जानना है तो इंस्टॉलेशन के लिए डिस्क्रिप्शन पे आपको वीडियो मिल जाएगा, और जो भी रिक्वायरमेंट्स लिंक है रिक्वायर तो वो आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगी, तो आप देख लेना। बाकी यहाँ पे हम बात करते हैं हमें क्या कुछ मिलने वाला है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को भी लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो सबसे पहले चलते हैं माई डिवाइस के अंदर में। तो MIUI 13 Xiaomi EU का 22.3.2 बीटा बिल्ड है ये, Android 11 रोम है। और अगर हम यहाँ पे इसके ऑल स्पेक्स के अंदर चलते हैं तो यहाँ पे अगर आप देखोगे जैसे कि एंड्रॉयड वर्जन 11 है, सिक्योरिटी पैच हमें जो है यहाँ पे फरवरी 2022 का मिल जाता है, और कर्नल इसके अंदर में जेनओएस का आर एटीन है, जो कि मैं यहाँ पे फ्लश किया हूँ, जो कि रिक्वायरमेंट था। डिस्क्रिप्शन पे आपको मिल जाएगा इसका भी लिंक। और इसके अंदर अगर आप ऐप बोल्ट देखोगे तो बिल्कुल लेटेस्ट देखने को मिल जाता है। ऐप बोल्ट यहाँ पे बिल्कुल लेटेस्ट वाला है, क्विक एक्सेस यहाँ पे मिल जाएगा, और यहाँ पे आप होल्ड करके इधर उधर ड्रैग भी कर सकते हो चाहो तो। तो ये जो है आपको यहाँ पे लेटेस्ट मिल जाएगा। वहीं प्लस पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे ऐड विजेट्स और मिल जाएंगे। डाटा ऑन रखोगे तो यहाँ पे थोड़ा सा ये ब्राउज हो जाएगा, उसके बाद आप आराम से ऐड कर पाओगे इनको भी। तो यहाँ पे जो है ये कुछ विजेट्स आपको मिल जाते हैं ऐप बोल्ट के अंदर, आप इनको आराम से ऐड कर सकते हो। और अगर हम यहाँ पे बात करें इसके नॉर्मल जो विजेट्स है यहाँ पे, तो कुछ इस तरीके से मिल जाता है यहाँ पे। हालांकि ये भी आपके लेटेस्ट वाले ही इसके अंदर मिलेंगे, गैलरी वैलरी का सबका। और यहाँ पे जो कंट्रोल सेंटर है ये आपका स्मूथ काम कर रहा है, हालांकि यहाँ पे ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। और ये मीडिया प्लेयर भी बिल्कुल अच्छे से काम करे। एडिट के अंदर आपको यहाँ पे परफॉर्मेंस मोड ही मिलता है, और यहाँ पे हम स्लाइड कर सकते हो। ऐसे wifi plus hotspot same time पे काम कर रहा है। वॉल्यूम पैनल लेटेस्ट मिल जाता है इसके अंदर में, यहाँ पे लेटेस्ट रहने वाला है। और जो पावर मेन्यू है ये भी लेटेस्ट मिलता है। एक्सटेंड करना होगा तो फिर डेवलपर ऑप्शन से आप एक्सटेंड कर सकते हो पावर मेन्यू को। और ऐप ओपनिंग की बात करें तो ऐप ओपनिंग के अंदर यहाँ पे फुल एनिमेशन तो आपको मिल जाएगा इसके अंदर में, लेकिन हल्के फुल्के एनिमेशन लैग भी है। फुल बिल्कुल लैग एकदम भरा हुआ नहीं मिलता, लेकिन हल्के फुल्के लैग्स आपको मिल जाते हैं। रिसेंट वैसे स्मूथ है। वहीं रैम की बात करें तो मेरा सिक्स जी बी वाला वेरिएंट है, तो इसके अंदर टू पॉइंट सिक्स से लेकर टू पॉइंट एट जी बी तक करीब जो है फ्री देखने को मिला है रैम। तो इतना जो है फिलहाल यहाँ पे फ्री देखने को मुझे यहाँ पे मिला है। और अगर हम यहाँ पे कॉलिंग की बात करें तो कॉलिंग के अंदर वोल्टी काम कर रहा है, वीडियो कॉल भी वर्किंग है, Bluetooth audio media and calling दोनों पे अच्छे से काम कर रहा है, और वाईफाई कॉलिंग ये भी वर्किंग है, और कॉल रिकॉर्डिंग भी बिल्कुल वर्किंग मिल जाता है। प्रॉक्सिमिटी सेंसर इसका वो भी बिल्कुल वर्किंग है। तो कॉलिंग बिल्कुल परफेक्ट आपको मिलती है यहाँ पे। और अगर हम बात करें कैमरे के बारे में तो MIUI 12 का यहाँ पे कैमरा मिल जाता है, जैसे कि इसके अंदर में AI ये सब यूज़ कर सकते हो। डिवाइस वाटर मार्क नहीं मिलता है। वहीं पे पोर्ट्रेट मोड की बात करें तो काम कर जाएगा। एंड यहाँ पे पैनोरमा मोड आपको डाउनलोड करना पड़ेगा, उसके बाद ही यूज़ आप कर पाओगे इसका। और यहाँ से न्यू और ओल्ड स्टाइल आप चेंज कर सकते हो, तो ये चीज़ें आपको मिल जाती हैं। वहीं वीडियो क्वालिटी की बात करें तो हालांकि बाय डिफॉल्ट इसके अंदर में आपको यहाँ पे जो है टेन एट्टी सिक्सटी एफ तक ही देखने को मिलता है, तो उसे पैच भी आते हैं इसके, तो अगर अनलॉक करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी बाय डिफॉल्ट टेन एट्टी सिक्सटी एफ तक मिल जाता है।
और यहाँ पे अगर हम बात करें जीकेम के बारे में तो जीकेम अगर आप यूज़ करते हो तो इंस्टॉल कर लेना, क्योंकि अच्छे से काम करे जीकेम, यहाँ पे ऐसा कोई दिक्कत आपको नहीं मिलती है। और अगर आपको गेमिंग मोड में जाना है यानी कि गेम टर्बो के अंदर, तो सिक्योरिटी के अंदर से आप यहाँ से जो है इस तरीके से आ सकते हो यहाँ पे। तो ये जो है आपका यहाँ पे गेम टर्बो मिल जाएगा। और टूल्स की अगर बात करते हैं तो टूल्स के अंदर एफएम दिया गया है जो कि अच्छे से काम कर रहा है। स्क्रीन रिकॉर्डिंग की क्वालिटी दिखा दूँ तो यहाँ पे हंड्रेड एमबीपीएस तक की वजह से मिल जाती है क्वालिटी, और जो फ्रेम रेट है सिक्सटी एफपीएस तक देखने को मिल जाता है। और ओके गूगल की बात करें तो ओके गूगल बिल्कुल वर्किंग इसके अंदर है, तो ओके गूगल का भी यूज़ आप कर सकते हो, यहाँ पे दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे मेन रिक्वायरमेंट ये भी है कि आपका मैजिक जो इंस्टॉल करना पड़ेगा तभी आप बूट लूप से निकलोगे निकलोगे क्योंकि बूट लूप में ये चला जाता है कभी कभार फास्ट बूट मोड पे, तो ये दिक्कत आती है। तो आप इंस्टॉलेशन वीडियो एक बार देखोगे तो आप समझ जाओगे उसे। बाकी यहाँ पे जो है आपको सेफ्टी नेट भी पास करना पड़ेगा, क्योंकि इसका जो प्ले स्टोर है वो आपको यहाँ पे सर्टिफाइड नहीं मिलता है। तो उसे मैं वीडियो बना रखा हूँ ओल्ड वाला मैजिक का भी और लेटेस्ट वाले का भी, तो आप जो भी देखना चाहो देख लेना। डिस्क्रिप्शन पे वीडियो मिल जाएगी, सेफ्टी नेट कैसे पास करते हैं और बैंकिंग ऐप कैसे हाइड करके यूज़ करते हो, वो सारी चीज़ें उसमें मिल जाएगी। और सेटिंग्स की तरफ चलते हैं तो यहाँ पे उसे कनेक्शन एंड शेयरिंग के अंदर में कास्ट बिल्कुल वर्किंग मिल जाएगा, हॉटस्पॉट काम कर रहा है, यहाँ पे ऐसी कोई दिक्कत नहीं मिल रही है। और अगर हम यहाँ पे चलते हैं इसके वॉलपेपर एंड पर्सनलाइजेशन के अंदर में, तो यहाँ पे आपको वॉलपेपर सबसे पहले दिखा दूँ कौन कौन से मिलते हैं। लाइव वॉलपेपर तो दिया हुआ है, और यहाँ पे MIUI 13 वाले वॉलपेपर्स आपको मिल जाएंगे, स्टैटिक भी और डायनेमिक वाले भी मिल जाते हैं। और थीम्स के अंदर चले तो यहाँ पे थीम स्टोर आपको मिल जाएगी, बिल्कुल चाइनीज थीम स्टोर है, इंपोर्ट का मिल जाता है, तो इंपोर्ट यहाँ से कर पाओगे। अप्लाई करते टाइम कंपेटिबिलिटी वाला जो है वो पॉपअप एक देखने को मिलेगा ही। बाकी यहाँ पे आपका जो फॉन्ट है वो भी आपको यहाँ पे एम आई सेंस मिल जाता है, बिल्कुल जो कि MIUI 13 का है, तो ये भी मिल जाएगा यहाँ पे। और अगर अब हम चलते हैं इसके always on display की तरफ लॉक स्क्रीन में, तो यहाँ पे ऑलवेज ऑन बिल्कुल अच्छे से काम करे, स्टोर से भी डाउनलोड करके आप अप्लाई कर सकते हो अगर आपको करना है। वैसे ये बिल्कुल वर्किंग है, इसके अंदर आपको ऐसी कोई दिक्कत नहीं आती है। तो ऑलवेज ऑन Aod जो है बिल्कुल अच्छे से काम कर रहा है, इसके अंदर हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं मिलता है। और अगर हम यहाँ पे चलते हैं नीचे तो रेस्ट टू बैक मिल जाएगा, टैप टू बैक मिल जाएगा, दोनों ही काम कर रहा है। और चार्जिंग एनिमेशन भी आपको यहाँ पे तीनों ही देखने को मिल जाएंगे, इनमें भी दिक्कत नहीं है। एंड डिस्प्ले के अंदर चलें तो डिस्प्ले के अंदर में उसे डार्क मोड आपको ऊपर मिल जाएगा, रीडिंग मोड काम कर रहा है, तो इनमें ऐसी कोई दिक्कत नहीं मिलती, ये भी बिल्कुल परफेक्ट वर्किंग है। एंटी फ्लिकर मोड जो कि हमारे काम का है नहीं, बाकी कलर स्कीम मिल जाएगा। और यहाँ पर रिफ्रेश रेट ये जो है सिक्सटी हर्ट्ज तक मिल जाता है, एक्स्ट्रा होता था हमारे काम का नहीं। बाकी या रोटेशन भी काम कर रहा है। साउंड एंड वाइब्रेशन में sound assistant, multiple sound sources ये काम कर रहा है। और यहाँ पे आपका जो मेन जो कि यहाँ पे साउंड इफेक्ट होता है ये बिल्कुल वर्किंग है, तो इसका भी यूज़ आप कर पाओगे। यहाँ पे दिक्कत हमें कोई भी नहीं मिलती, ये भी अच्छे तरीके से काम कर रहा है। नोटिफिकेशन एंड कंट्रोल सेंटर में कंट्रोल सेंटर स्टाइल मिल जाता है, जिसमें ओल्ड एंड न्यू आप यहाँ से कंट्रोल सेंटर कर सकते हो। और ओल्ड वाला स्टेटस बार चाहिए फिर न्यू कंट्रोल सेंटर कर पाओगे, साइड भी स्विच कर सकते हो यहाँ से, कोलैप आफ्टर टच भी मिल जाएगा। और नीचे या लॉक स्क्रीन वाला ये ऑप्शन हो गया आपका। तो बाकी यहाँ पे स्टेटस बार के अंदर कनेक्शन स्पीड और नोटिफिकेशन आइकन ये सभी इनेबल कर पाओगे। नीचे हाइड नोच है, हालांकि हाइड नोच अगर आप देखोगे तो यहाँ पे नोच पे बिल्कुल यहाँ से जा रहा है कुछ इस तरीके से, तो बिल्कुल परफेक्ट तो यहाँ पे हाइड नहीं हो रहा है, जैसे कि आप देख सकते हो हल्का सा, तो कुछ इस तरीके से जो है ये हाइड हो रहा है यहाँ पे।
तो अभी फिलहाल तो यहाँ पे इस तरीके से देखने को यहाँ पे हाइड मिल जाता है। और यहाँ पे अगर हम चलते हैं इसके होम स्क्रीन की तरफ, तो होम स्क्रीन के अंदर आपको दिखा दूँ यहाँ पे मिलता है सिस्टम नेविगेशन, जिसमें जेस्चर में आपको यहाँ पे लैग कब मिलता है कि जैसे ही आप एप्लीकेशन को ओपन करते हो, टैप करते हो अगर रिसेंट पे हो और टैप करोगे, जब ये ओपन होता है उस टाइम पे एनिमेशन लैग के साथ हल्का हल्का आता है। और यहाँ पे आपका जो बटन है ये वैसे आपका यहाँ पे अच्छे से काम कर रहा है, बस एनिमेशन का जो लैग उसमें जेस्चर में था वही आपको इसके अंदर भी हल्के फुल्के मिल जाते हैं। बाकी तो ऐसे ही आपका जो नेविगेशन बटन है वो काम कर रहा है, इसमें ऐसी कोई दिक्कत नहीं आती है। और अगर हम यहाँ पे नीचे देखें आपका जो ऐप बोल्ट है, यहाँ पे गूगल डिस्कवर भी उसे चेंज कर सकते हो आप, सर्च बार चेंज कर सकते हो, डबल टैप लॉक स्क्रीन मिल जाएगा। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं। और फिर नीचे डोंट शो टेक्स्ट मिल जाता है, जो कि आइकन पे टेक्स्ट सारे गायब हो जाएंगे। और अरेंज आइटम इन रिसेंट भी मिल जाता है, यहाँ पे वर्टिकली हॉरिजॉन्टली आप जो है हॉरिजॉन्टली कर सकते हो रिसेंट को। पासवर्ड एंड सिक्योरिटी की बात करें तो यहाँ पे फिंगरप्रिंट और फेस अनलॉक दोनों अच्छे से काम कर रहा है। जो फेस अनलॉक है, आईआर फेस अनलॉक है, आप देख सकते हो सेंसर काम कर रहा है, आईआर फेस अनलॉक मिल जाता है, तो यहाँ पे दिक्कत नहीं है। और जो फिंगरप्रिंट है ये भी बिल्कुल फास्ट काम कर रहा है, आप देख सकते हो, रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा मिल जाएगा, तो यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है सिक्योरिटी के अंदर में, दोनों का यूज़ आप अच्छे से कर सकते हो। और प्राइवेसी प्रोटेक्शन वैसे लेटेस्ट ही देखने को मिलेगा यहाँ पे, तो ये लेटेस्ट रहने वाला है। और बैटरी की अगर बात करें तो बैटरी बैकअप यहाँ पे आपको ठीक ठाक मिल जाती है, ज़्यादा तगड़ी मैं यहाँ पे नहीं कहूँगा, नॉर्मल बैटरी जो आपको मिलती है MIUI में ज़्यादातर पोको वाले में आपको तो उसी तरीके से यहाँ पे नॉर्मल ही मिलती है, ज़्यादा तगड़ी अगर आप सोचोगे तो उतनी भी नहीं मिलती, ठीक ठाक यानी कि आपको मिल जाएगी। और ऐप्स के अंदर में यहाँ पे डुअल ऐप ऐप लॉक का यूज़ कर पाओगे, कोई दिक्कत नहीं है। एडिशनल सेटिंग्स के अंदर लैंग्वेज दिखा दूँ, लैंग्वेज कौन कौन सी है, तो यहाँ पे काफ़ी सारी लैंग्वेज मिल जाती है। हालांकि मुझे यहाँ पे कोई भी इंडोनेशियन लैंग्वेज देखने को नहीं मिली है, जो कि काफ़ी लोग इंडोनेशिया से होते पूछते हैं, तो फिलहाल यहाँ पे इंडोनेशियन लैंग्वेज नहीं है देखने को, यहाँ पे नहीं मिल रही है, तो वो फिलहाल मिसिंग है अभी तो, तो देखने को यहाँ पे नहीं मिल रही। और अगर हम यहाँ पे बात करें रीजन, रीजन की, तो रीजन चेंज कर सकते हो, एलईडी लाइट काम कर रहा है, क्लियर स्पीकर भी यहीं पे मिल जाता है, और ब्यूटीफाई फॉर वीडियो कॉल जो कि वीचैट के लिए है, तो ये हमारे काम का नहीं है। और नीचे मेमोरी एक्सटेंशन भी दिया गया है जिसमें फोर जी बी तक का देखने को मिल रहा है, जो कि बिल्कुल भी हमारे काम का नहीं है ये भी, तो इसको भी इग्नोर करो। और फिर यहाँ पे स्क्रीन टाइम मिल जाएगा, डैशबोर्ड फोकस जो कि बिल्कुल अच्छे से काम कर रहा है, स्पेशल फीचर्स के अंदर साइड बार मिल जाता है और बिल्कुल लेटेस्ट वाला है, यानी कि आप इसको होल्ड करोगे तो ये आपका यहाँ पे जो है होल्ड करके इधर उधर ड्रैग कर सकते हो, तो ये आपका होल्ड वाला है, बिल्कुल लेटेस्ट है, तो यहाँ पे ये लेटेस्ट देखने को मिल जाता है साइड बार। और बाहर में ही floating window, second space, MIUI lab और लाइट मोड मिल जाएगा। और फिर यहाँ पे एम आई अकाउंट हो गया, गूगल अकाउंट, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो कुछ एप्लीकेशन आपको मैनुअली करना पड़ेगा, जैसे कि गैलरी मैं यहाँ पे मैनुअली किया हूँ, ये इसके अंदर प्री इंस्टॉल नहीं आती है। और भी कुछ एप्लीकेशन है, M I video, M I music, ये सब, तो आपको थोड़े से एप्लीकेशन मैनुअली करना पड़ेगा। बाकी आपका गैलरी वैसे तो मैं यहाँ पे लेटेस्ट इंस्टॉल किया हूँ, तो इसके अंदर हमारा जो है ये सारी चीज़ें मिल जाती है, फिल्टर मिल जाता है, स्काई भी दिया गया है और प्रोटेक्टिव वाटर मार्क जो कि लेटेस्ट है, तो ये सारी चीज़ें मिल जाएगी। एंड टू स्कोर three lakh ninety two thousand देखने को मिला है इसके अंदर में। वहीं अगर हम सीपीयू थ्रोटल की बात करते हैं, एक से दो बार इसको भी टेस्ट किया जो कि सेम रिजल्ट आ रहा है यहाँ पे, नो सीपीयू थ्रोटलेट यही जो है बता रहा है यहाँ पे। और यहाँ पे अगर बात करें गीकबेंच स्कोर की, तो इसको भी जो है दो बार टेस्ट किया और सिमिलर सा ही मिला है। सिंगल में फाइव टू वन है और मल्टी के अंदर नाइन फाइव जीरो जो कि काफ़ी कम देखने को मिल रहा है। और यही जो है सेम दो सेकंड जो टेस्ट किया, सेकंड पे भी सिमिलर सा ही देखने को मिला है। तो इस तरीके से देखने को यहाँ पे फिलहाल मिल रही है। और गेम टर्बो की बात करें तो गेम टर्बो आपको लेटेस्ट मिल जाता है एंड यहाँ पे गेमिंग मोड दिया गया है बैलेंस एंड परफॉर्मेंस के लिए। और इसका जो वॉइस चेंजर है ये बिल्कुल वर्किंग है ईयरफोन के साथ भी, गेम के अंदर भी, और स्पीकर एंड ईयरफोन दोनों के साथ यूज़ कर सकते हो, यानी कि आपका जो वॉइस चेंजर है फुल्ली वर्किंग मिलता है। और ग्राफिक हमें स्मूथ पे एक्सट्रीम, बैलेंस पे अल्ट्रा, एच डी पे अल्ट्रा, एच डी आर पे अल्ट्रा, जैसे नॉर्मली हमारा अनलॉक होता है Poco F1 के लिए उतना ही अनलॉक है। तो हम यहाँ पे स्मूथ एंड एक्सट्रीम पे खेलने वाले हैं। और गेमिंग परफॉर्मेंस को लेकर के अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, तो फिलहाल यहाँ पे मुझे गेमिंग परफॉर्मेंस उतनी अच्छी नहीं लगी है। थोड़ी देर बाद क्लासिक में तो ऐसे आपको लैग होगा ही होगा, थोड़ी देर बाद गेम स्टार्ट होने के थोड़ी देर बाद जो है फ़र्क मिल जाता है, क्योंकि टी डी एम में भी आपको इस तरीके से थोड़ा सा देखने को मिल जाता था। गेमिंग परफॉर्मेंस के लेकर के अगर बात करें तो उतनी अच्छी आपको यहाँ पे नहीं मिलती। हाँ, यूआई के मामले में आपको थोड़े से एनिमेशन लैग मिल जाते हैं, हल्के मिलते हैं, हैवी उतना मेरे को नहीं देखने को मिला, हल्के फुल्के ज़रूर मिल जाते हैं। लेकिन जो गेमिंग परफॉर्मेंस है उसमें आप थोड़ा सा जैसे कि आगे बढ़ते जाओगे तो आपको फ़र्क भी उसी तरीके से देखने को मिलेगा। और लास्ट में तो आपको दिक्कत काफ़ी देखने को मिल जाती है गेमिंग के मामले में। और बैटरी के जैसे कि बताया कि बैटरी आपका नॉर्मल है इसके अंदर में, ना ही बिल्कुल ख़राब वाली कैटेगरी में मिलेगा, ना ही बिल्कुल तगड़ी वाली में आपको देखने को मिलेगा। तो बैलेंस एक तरीके से आप बोलो तो उस तरीके से आपको यहाँ पे मिल जाएगा। और जैसे कि आपको बताया जो इंस्टॉलेशन है इसका आपका डिस्क्रिप्शन पे वीडियो मिल जाएगा, तो वो आप देख लेना। उसके अंदर आप जो है सारी चीज़ें फ्लश कर देना और लास्ट में मैजिक भी फ्लश कर देना, क्योंकि ये जो है फास्ट बूट पे जाने के चांसेस है कि आपका जो है फ्लश करके जैसे रिबूट करो फास्ट बूट पे साथ चला जाएगा। अगर जाता है तो मैजिक फ्लश करके रिबूट कर लेना और मैजिक के थ्रू ही जो है आप अपना सेफ्टी नेट पास कर लेना। उसकी भी वीडियो डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगी कैसे सेफ्टी नेट पास करते हो, सारी चीज़ें लेटेस्ट एंड ओल्ड का भी, तो आप देख लेना कैसे आपको करना है, वो आप वहाँ से आराम से कर लेना। इंस्टॉलेशन आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। बाकी तो जो भी था यहाँ पे मैं इस रूम के अंदर आपको बता दिया हूँ। आगे के अपडेट्स जब जो भी आते हैं उसके अंदर जो भी जो भी चेंजेस होंगे उनके बारे में मैं आपको बता दूंगा। फिलहाल यहाँ पे जो है ज़्यादातर चीज़ें मैं यहाँ पे कवर कर लिया हूँ जो भी था अपने हिसाब से। फिलहाल आप अगर हो सके तो आप भी कमेंट करके बता दीजिएगा। फिलहाल यहाँ पे जो है इस वीडियो के अंदर यही सारी चीज़ें थी और अगर आपको कुछ पूछना होगा तो उसके लिए भी आप कमेंट करके आराम से पूछ सकते हो। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर लीजिए ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए। Thanks for watching.